आप सभी लोगों ने पंचायती राज व्यवस्था के बारे में सुना होगा और आप लोग ये भी जानते होंगे कि 24 अप्रैल को पंचायती राज दिवस के रूप में आप लोग मनाते हैं। और आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि आपकी परीक्षाओं में इससे क्वेश्चंस आते रहते हैं, फिर चाहे आपका सिविल सर्विस हो या फिर आपका स्टेट PCS हो या फिर आप देखते हैं वनडे एग्जाम हो। और फिर भी अगर आप एग्जाम की किसी भी एग्जाम की तैयारी नहीं कर रहे हैं तब भी आपको मालूम तो होना चाहिए स्थानीय पंचायतों के बारे में। आपको अपने सरपंच साहब के बारे में मालूम होना चाहिए, जिसे आप लोग प्रधान के नाम से भी जानते हैं। ठीक है, वैसे आप समझिए कि ये हमारी प्यारी पृथ्वी और इसमें आप देखेंगे एशिया में ये है हमारा प्यारा भारत, और भारत में आप देखेंगे कि आपकी राजधानी ये नई दिल्ली हो गई। उसके बाद आप समझिए कि ऊपर सबसे पहले आप देखते हैं कि प्रधानमंत्री साहब हैं, उसमें आप देखते हैं लोकसभा सदस्य हो गए आपके, फिर आप देखते हैं कि विधानसभा सदस्य हो गए आपके। लेकिन आप समझिए कि आपके गांव की या फिर आप देखिए कि आपकी स्थानीय जो भी व्यवस्था है, क्या समस्याएं हैं स्थानीय, उनका समाधान कौन करेगा, उनकी एक तरह से आगे कौन उन्हें भेजेगा, ये सब काम होता है स्थानीय पंचायतों का। आप समझ रहे हैं? जैसे मान लीजिए कि आप किसी गांव में रहते हैं, अब आप सोचिए कि उस गांव की क्या प्रॉब्लम है, ये आपका विधायक नहीं जानता होगा, ये आपका लोकसभा सदस्य नहीं जानता होगा, आपके प्रधानमंत्री को मालूम नहीं होगा कि उस गांव की क्या समस्या है। इसके बारे में आपका जो प्रधान है, जो आप सरपंच कहते हैं, गांव में आप लोग सरपंच कहते हैं, फिर नगर पंचायत भी कहते हैं आप लोग, फिर नगर पालिका होती है। तो आप समझिए कि आपके गांव की समस्याओं के बारे में बेहतर तरीके से आपका सरपंच जानता होगा। और इसीलिए एक तरह से इन व्यवस्था की गई थी कि गांव का भी एक तरह से विकास हो सके। और आप सभी सभी जानते हैं कि अगर गांधी गांधी जी कुछ समय के लिए और जिंदा रहते तो आप समझिए तभी संविधान में आपकी पंचायतों को जगह मिल चुकी होती। जो आप देखते हैं कि आगे आपका उन्नीस सौ तिरानवे के करीब आपका जाकर उन्हें संवैधानिक प्रावधान मिलता है। ठीक है, और एक आर्टिकल आप लोग याद रखिए, कई बार क्वेश्चन इससे भी पूछा जा चुका है। जो आर्टिकल यानी कि अनुच्छेद आपका 40 है, ये पंचायतों के गठन की बात करता है। ठीक है, Article 40, अनुच्छेद 40। ठीक है, और एक क्वेश्चन आपसे ये भी कई बार पूछ लिया है कि सबसे पहले कहाँ एक तरह से पंचायती व्यवस्था लागू की गई थी, तो आपको मालूम होना चाहिए कि 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान का एक नागौर है, उस वहां इस व्यवस्था को पहली बार लागू किया गया था। ठीक है, ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए। इसमें आप देखेंगे कि बारहवां राष्ट्रीय पंचायत राज दिवस है ये, और हाल ही में आप देखेंगे 24 अप्रैल 2021 को बारहवां राष्ट्रीय पंचायत राज दिवस मनाया गया है। तो इसे जरूर आप लोग याद रखिए। इस अवसर पर आप देखेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार 2021 भी प्रदान किए गए हैं। आप समझ सकते हैं, हो सकता है कि आपके सरपंच को कोई पुरस्कार ना मिला हो, लेकिन आप समझिए हमारे देश में कई ऐसे सरपंच भी हैं जो बेहतर काम करते हैं।
और यहाँ तक देखिए आप लोग कि यूएन से भी नवाजे जाते हैं, यूएन भी उन्हें सम्मान देता है। तो कई सरपंच आपको देखने को मिलेंगे जो अपना ईमानदारी से काम करता है। और ये यकीन मानिए आप लोग कि आपके गांव की नब्बे परसेंट, नब्बे से निन्यानवे परसेंट समस्याएं आपका सरपंच भी सरपंच ही खत्म कर सकता है, उनका समाधान कर सकता है। एक सरपंच मात्र एक ऐसा प्राणी है जो चाहे तो हर योजना का लाभ आप समझिए हर गांव के व्यक्ति को दिला सकता है। लेकिन अधिकतर सरपंच किस तरह होते हैं आप सभी लोग बेहतर तरीके से जानते हैं, ठीक है। अब आप सोचिए कि ऊपर कितनी भी योजनाएं का बनती रहें, बिगड़ती रहें, लेकिन आप सोचिए जब नीचे कोई लागू करवाने वाला ना हो, आपके गांव में कोई सरपंच या आपका सचिव ना बताए कि ये, ये योजनाएं आपके लिए आई हुई हैं, तो किसे लाभ मिलेगा उसका, समझ रहे हैं आप लोग। इसमें देखेंगे राष्ट्रीय पंचायती पुरस्कार 2021 के, तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस यानी कि 24 अप्रैल के अवसर पर राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार 2020 प्रदान किए गए हैं। राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार 2020 निम्नलिखित श्रेणियों के अंतर्गत दिए जा रहे हैं। इसमें आप देखेंगे दीनदयाल उपाध्याय पंचायत सशक्तिकरण पुरस्कार, ये आपका 224 पंचायतों को दिया गया है। अब आप सोचिए कि आप लोग अपने सरपंच से पूछिए कि आपका नंबर है इन पुरस्कारों में या नहीं है। अगर उसने अच्छा काम किया होगा तो जरूर उसे पुरस्कार मिला होगा। फिर आप देखेंगे नानाजी देशमुख राष्ट्रीय गौरव ग्राम सभा पुरस्कार, ये 30 ग्राम पंचायतों को दिया गया है। फिर आप देखेंगे ग्राम पंचायत विकास योजना पुरस्कार, ये आपका 29 यानी कि 29 ग्राम पंचायतों को दिया गया है। बच्चों के अनुकूल ग्राम पंचायत पुरस्कार 30 ग्राम पंचायतों को दिया गया है। ई पंचायत पुरस्कार 12 राज्यों को दिया गया है, ठीक है, ये आप लोग याद रखिए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्रीय पंचायत पुरस्कार 2020 के तहत विभिन्न श्रेणियों में पाँच लाख रुपए से लेकर 50 लाख रुपए तक पुरस्कार धनराशि अनुदान सहायता के रूप में हस्तांतरित की है। और याद रहे कि यह धनराशि रियल टाइम आधार पर पंचायतों के बैंक खाते में सीधे हस्तांतरण हुई है। आप लोग भी कभी अपना जो Panchayat Darpan है उस पर जाके अपनी पंचायत की फंडिंग देखा करिएगा, सब कुछ आता है। आप समझिए कि आपके स्कूलों के लिए, आपके बच्चों की पढ़ाई लिखाई के लिए भी पैसा आता है, हर चीज़ के लिए पैसा आता है। अब उसका कितना उपयोग होता है, कहाँ उपयोग होता है, किस तरह उपयोग होता है, ये सरपंच बेहतर बता सकता है आपको, ठीक है। इसमें आप देखेंगे राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस के बारे में अगर हम बात करें तो आप सभी को मालूम होना चाहिए कि तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के लागू होने के उपलक्ष्य में प्रत्येक वर्ष 24 अप्रैल को भारत सरकार की पंचायती राज मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय पंचायत राज पंचायती राज दिवस मनाया जाता है। और इसे आप देखेंगे इस दिवस को मनाने की शुरुआत 2010 में हुई थी। आप लोगों से या स्टेट PCS या आप समझिए आप लोग आपका सिविल सर्विस के प्रीलिम्स में आ जाएगा कि पंचायती राज व्यवस्था के बारे में सही कथन है। आपको नीचे चार ऑप्शन दे दे, चार कथन दे देगा, उसमें कहेगा कि पहली बार कब मनाया गया था, किस डेट को मनाया जाता है।
और पंचायती राज व्यवस्था किस मतलब कौन सा संविधान संशोधन था पंचायतों पंचायतों के गठन से संबंधित, किस अनुच्छेद में इसकी व्यवस्था की बात की गई है, इन सबको आप लोग याद रखिए। और उस समय भारत के तत्कालीन प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह ने 24 अप्रैल 2010 को पहला पंचायती राज दिवस मनाया था। और 24 अप्रैल 2015 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने निर्वाचित पंचायत प्रतिनिधियों से आह्वान किया था कि वे सरपंच पति की प्रथा की समाप्ति की ओर अग्रसर हों। आप देखते हैं कि अभी कोई महिला अगर जीतती है तो उसके आगे उसके पति का नाम जोड़ते रहते हैं। और आपने देखा होगा कि जब चुनाव अगर पति लड़ रहा हो या चुनाव जीत चुका हो तो पत्नी का नाम नहीं जोड़ता है। इसी की बात करें। इस तिहत्तरवें संविधान संशोधन को जरूर याद रखिए। कुछ समितियां हैं, इनसे भी आपके कई बार डायरेक्ट क्वेश्चंस बन जाते हैं। तो चार समितियों को आप लोगों को याद रखना होगा। एक तो आपकी बलवंत राय मेहता समिति पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित है, अशोक मेहता समिति पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित है, जेबी के राव समिति ये भी पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित है, डॉक्टर एल एम सिंघवी समिति ये भी आपकी पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित है। कई बार आपसे पूछ लेता है कि इनमें से कौन सी समिति, चार ऑप्शन देगा आप लोगों को और पूछेगा इनमें से कौन सी समिति पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित नहीं है या फिर है, तो इन सब के बारे में आप लोगों को मालूम होना चाहिए, ठीक है। और इसकी अगर तिहत्तरवें संविधान संशोधन की अगर हम बात करें तो लोकतंत्र की सफलता में इसमें इसमें निहित है जब शासन के सभी स्तरों पर जनता की भागीदारी सुनिश्चित हो, और इसलिए पंचायती राज व्यवस्था लाने के लिए संसद में संसद ने 24 अप्रैल उन्नीस सौ बावन को बानवे को तिहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम को पारित किया था। हालांकि यह अधिनियम उन्नीस सौ तिरानवे में लागू हुआ और जिस दिन ये पारित हुआ था उसी के उपलक्ष्य में एक तरह से आप कह सकते हैं कि इसे हम लोग पंचायती राज दिवस के रूप में मनाते हैं। तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के तहत तीन स्तरीय पंचायती प्रणाली का प्रावधान किया गया है। एक आप देखते हैं ग्राम पंचायत, फिर आप देखते हैं ग्राम मध्यवर्ती और जिला स्तर के, ठीक है। कहीं कहीं आप देखते होंगे कि इन्हें ग्राम पंचायत कह देते हैं आप लोग, फिर आप जनपद पंचायत कह देते हैं, जिला पंचायत कह देते हैं, उसी की बात कर रहा हूं। और आप देखेंगे तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा संविधान में भाग नौ जोड़ा गया था, इसे भी याद रखिए। इसके अलावा आप देखेंगे संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा भारतीय संविधान में ग्यारहवीं अनुसूची भी जोड़ी गई थी, ये भी आप लोगों को याद रखना होगा। एक क्वेश्चन और बन जाता है कि जो आपका स्थानीय चुनाव होता है पंचायतों का हो, फिर नगर पालिका के या फिर नगर पंचायतों का या नगर निगम का, इनका कौन करवाता है? राष्ट्रीय जो आपका राष्ट्रीय लेवल पर आपका जो चुनाव आयोग है या फिर राज्य चुनाव आयोग। तो याद रखिए हर राज्य का अपना एक चुनाव आयोग होता है। वो चुनाव आयोग आपका राज्य चुनाव आयोग ही स्थानीय निकाय जो भी रहते हैं इनके चुनाव करवाते हैं, ठीक है। और जो आपका राष्ट्रीय स्तर पर आप देखते हैं चुनाव आयोग, वो आपका विधानसभा, लोकसभा, राज्यसभा, विधान परिषद, राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, इन सब के चुनाव करवाता है। ये भी आप लोग याद रखिए, ठीक है।
और इसके बारे में क्वेश्चंस हमेशा पूछे जाते रहे, इसीलिए आप लोगों से बोलता भी हूँ कि आप लोग कम से कम पाँच से छः साल के क्वेश्चंस पेपर पुराने उठा के देख लिया करिएगा। इससे क्या रहता है कि एक अंदाज़ा लग जाता है कि कहाँ से कितने क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं। ठीक है, तो इन सभी पॉइंटों को आप लोग याद रखिए।